नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम ABHINAv PAHAL। मैं हूं प्रीति सिंह। किसी को जिंदगी का उपहार देना सबसे कीमती, सबसे अनमोल उपहार माना जाता है और गुजरात का state organ and tissue transplant organisation इस काम में अपनी प्रतिबद्धता के साथ सबसे आगे है। पब्लिक सेक्टर में मृतक अंगदान और प्रत्यारोपण में गुजरात पूरे देश का नेतृत्व कर रहा है और यहाँ अपनाई जा रही हैं innovative रणनीतियाँ। पिछले चार साल से कई जिंदगियां बचाने में ये सहायक साबित हो रही हैं। इसलिए गुजरात के state organ and tissue transplant organisation को ऑर्गन डोनेशन सेक्टर में innovative इनिशिएटिव्स के लिए Prime Minister's Award for Excellence in Public Administration से सम्मानित किया गया है। ऑर्गन डोनेशन और ट्रांसप्लांटेशन को अगर हम एक तरह से आधुनिक चिकित्सा की बात करें तो महान प्रगति में से एक माना जाता है। इस प्रोसेस में सर्जरी के जरिए एक व्यक्ति के स्वस्थ अंग को निकालकर उसे किसी ऐसे व्यक्ति में प्रत्यारोपित किया जाता है जिसका अंग किन्हीं कारणों से खराब हो गया है। अगर देश में, भारत में बात करें तो बीते कुछ सालों में ऑर्गन ट्रांसप्लांट के क्षेत्र में बड़ी तरक्की हो रही है। पिछले कुछ सालों में देश में अंग प्रत्यर्पण के मामलों में तीन गुना की बढ़ोतरी हुई है। देश में अंगदान यानी ऑर्गन डोनेशन की पॉलिसी का ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठाने के लिए जो ऑर्गन ट्रांसप्लांट है उनकी प्रक्रिया को भी हम देख रहे हैं कि समय के साथ और बेहतर किया जा रहा है। एक नागरिक केंद्रित कॉम्प्रिहेंसिव ट्रांसप्लांट इकोसिस्टम बनाने के लिए गुजरात की innovative अप्रोच ने state organ and tissue transplant organisation को आकार दिया है। ट्रांसप्लांट के लिए सिस्टम और प्रक्रियाओं को निर्धारित करने में गुजरात अग्रणी रहा है। गुजरात सरकार ने 2015 में गुजरात university of transplantation sciences की स्थापना भी की, जो ट्रांसप्लांटेशन और संबंधित साइंसेस के लिए दुनिया का पहला और इकलौता विश्वविद्यालय है। एक तरह से अगर हम देखें तो ऑर्गन रिट्रीवल एंड ट्रांसप्लांटेशन से संबंधित अलग-अलग कोर्सेज के जरिए जरूरी स्किल के साथ मेडिकल और पैरामेडिकल ह्यूमन रिसोर्स उपलब्ध कराया जाता है। आखिर कैसे एक सरकारी संस्थान ऑर्गन एंड टिश्यू ट्रांसप्लांट को लेकर देश को दिखा रहा है उम्मीदों भरी दिशा, आज हम करेंगे इसी पर चर्चा और इस पर बातचीत के लिए मेरे साथ खास मेहमान आज जुड़ रहे हैं। शामीना हुसैन मेरे साथ मौजूद हैं जो कि प्रमुख सचिव हैं स्वास्थ्य गुजरात सरकार में। बहुत बहुत स्वागत है आपका शामीना जी, शुक्रिया हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए। मेरे साथ प्रोफेसर प्रांजल Modi मौजूद हैं जो कि कुलपति हैं Gujarat university of transplantation sciences. Professor Modi, आपका भी बहुत बहुत स्वागत और शुक्रिया हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। साथ ही मेरे साथ एन बी एस राजपूत जी जुड़े हुए हैं जो कि संयुक्त सचिव हैं department of administrative reforms and public grievances. आपका भी बहुत बहुत स्वागत है एन बी एस राजपूत जी। इसके अलावा मेरे साथ एक लिवर ट्रांसप्लांट करा चुके मरीज, एक लाभार्थी निखिल चौधरी भी जुड़ रहे हैं। आपका स्वागत है निखिल जी। हम निखिल जी से बातचीत करेंगे और जानेंगे कि उनका अनुभव कैसा रहा है।
सार्वजनिक क्षेत्र के अस्पतालों में अगर देखें तो निजी क्षेत्र की तुलना में महज एक तिहाई लागत पर ही ट्रांसप्लांट की सुविधा प्रदान की जाती है और ये सुनिश्चित किया जाता है कि सबसे हाशिए पर रहने वाले और कमजोर आबादी के पास भी जीवन रक्षक अंग प्रत्यारोपण और देखभाल के लिए समान पहुंच हो। आइए सबसे पहले देखते हैं गुजरात के सोटो का सफर।
गुजरात में स्थित सोटो अंगदान की प्रक्रिया को सरल बनाकर जरूरतमंदों को नया जीवन दे रहा है, साथ ही दे रहा है उन्हें नई खुशियां और भविष्य के लिए नई उम्मीद।
एक जमाना जो था कि लोगों में शंकाएं थी कि हमारा किडनी निकाल दिया जाएगा तो और ऑर्गन को बेचा जाएगा। वो कॉन्सेप्ट धीरे धीरे चला गया क्योंकि ये रेगुलेटरी बॉडीज़ जब से आई, गवर्नमेंट कंट्रोल आया, लोगों का विश्वास बढ़ता गया।
2019 में जब सोटो का एक्ट आया उस वक्त हमारी सोटो इस्टेब्लिश हुई और जो अनरेगुलेटेड जो एक ट्रांसप्लांट चल रहा था वो एक रेगुलेटेड फ्रेमवर्क में आ गया। उससे पूरी ट्रांसपेरेंसी आ गई क्योंकि सोटो में सब कुछ एक ऑनलाइन सिस्टम है, उससे मॉनिटर किया जाता है।
कॉमन पीपल को एजुकेशन करने से काफ़ी कुछ फ़ायदा हुआ है और ये आईसी एक्टिविटी के हिसाब से देश के अंदर, गुजरात के अंदर हमारा ऑर्गन डोनेशन प्रोग्राम काफ़ी बढ़ चुका है।
पूरा एम एक ही है, अगर ये सारे हॉस्पिटल, सारे रिट्राइवल सेंटर एक साथ मिलके अगर ये काम करेंगे, लोगों को समझाएंगे, अगर ये हम करने में सफल रहते हैं तो एक दिन ऐसा पक्का आएगा कि किसी जीवित इंसान को दूसरे जीवित इंसान को ऑर्गन देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
जो डोनर है, ब्रेन डेड डोनर, उसके कितने ऑर्गन प्रोक्योर किए गए, वो ऑर्गन कहाँ जाएंगे, किसको मिलेगा और उसके फंक्शनैलिटी क्या है, वो सभी का रेगुलेशन भी state organ and tissue transplant organisation करता है।
आज एक डिसीज डेथ डोनर दूसरे आठ लोगों की जान बचा सकता है।
ऑर्गन जब किसी को मिलता है तो वो एक अकेला इंसान स्वस्थ नहीं होता है, मैं कहूँगा पूरा फैमिली स्वस्थ होती है।
इसके माध्यम से PM जय स्कीम के अंतर्गत एक हजार एक सौ चौरानवे प्रत्यारोपण और स्कूल हेल्थ प्रोग्राम के तहत ढाई सौ प्लस पीडियाट्रिक ट्रांसप्लांटेशन हुए हैं।
मेरे बेटे का दो ट्रांसप्लांट हुआ और उसमें PM जय के द्वारा बिल्कुल खर्चा नहीं हुआ, तो उससे हमको बहुत राहत मिली।
सोटा के अंतर्गत ऑर्गन भी मिल गया और प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के अंतर्गत उनका ट्रांसप्लांट भी हो गया।
अब हार्ट ट्रांसप्लांट के बाद मैं अपना फ्यूचर बना सकता हूँ, सही से काम कर सकता हूँ।
मेरे को अंगदान मिलने से मेरे को भी नया जीवन दान मिला है। जिसने भी ये अंगदान किया उनका भी मैं खूब खूब आभारी हूँ।
आगे बढ़ के मैं साइंस रखूँगी और फिर डॉक्टर बनूँगी और डॉक्टर बनने के बाद सबका बहुत अच्छे से इलाज करूँगी।
हमें तो बहुत अच्छा लग रहा है कि हमारा बच्चा पहले जैसा खेलने लगे, कूदने लगे।
गुजरात में सोटो जीवन रक्षा के प्रयास में जुटा हुआ है। इसके द्वारा लोगों के जीवन को बचाने का किया जा रहा सफल प्रयास प्रशंसनीय है।
तो आइए करते हैं अपनी चर्चा की भी शुरुआत। शामिना जी, शुरुआत आपके साथ। किसी भी सरकारी संस्थान की जब मैं बात करूं, ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन को लेकर इतना सक्सेस रेट जो हमें देखने को मिला है, खासकर गरीब लोगों को जो इसकी सुविधा मिली है, क्या कहानी रही है इसके पीछे, कैसा सफ़र रहा है?
जी, ये हमारा ट्रांसप्लांटेशन प्रोग्राम है, वो शुरू किया गया था 2005 में, जब हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री गुजरात के मुख्यमंत्री श्री थे, उन्होंने इसकी नींव रखी थी। सोटो गुजरात की जो स्थापना की गई वो 2019 में हुई और उसके साथ राज्य सरकार ने एक पारदर्शक और मजबूत नीति बनाई, जिसमें कि जो ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन, जैसा कि अभी हम फिल्म में देख रहे थे, ऑर्गन ट्रेड को बिल्कुल नहीं हट, बिल्कुल नहीं वत करके और एक्चुअली ट्रांसपेरेंट इकोसिस्टम में ऑर्गन ट्रांसप्लांट हो। और जहाँ तक सरकारी हॉस्पिटल्स का सवाल है, सरकारी हॉस्पिटल में जो आधुनिक इक्विपमेंट्स की अवेलेबिलिटी होना, dedicated doctors, qualified doctors, qualified जो पैरामेडिकल स्टाफ है और जो हमारी टीम्स रहती हैं जो लोगों को ट्रांसप्लांट के बारे में बताती हैं, जो डोनर्स को कन्विंस करती हैं कि ऑर्गन डोनेशन किया जाए, ये सब जो हमारा इकोसिस्टम बना। और सबसे ज़्यादा जो वित्तीय जो एक इसके लिए सपोर्ट चाहिए वो हमारी राज्य सरकार से हमें मिलता है। बहुत सारी योजनाएं जिसमें गरीब लोगों के लिए जिनके पास ट्रांसप्लांटेशन जो अफोर्ड नहीं कर सकते उनके लिए योजना है, और आयुष्मान भारत की Scheme से PM और सीएम रिलीफ फंड के समन्वय से हम लोग इस तरह से ऑपरेट करते हैं कि जो गरीब में गरीब आदमी है उसको भी ट्रांसप्लांटेशन की सुविधा मिल जाए। और हमारे सभी जो हॉस्पिटल्स हैं, अहमदाबाद के जो हार्ट का हॉस्पिटल है, किडनी का हॉस्पिटल है, उसमें किडनी, लिवर, पैनक्रियाज का ट्रांसप्लांट होता है। और हमारे जो कार्डियक का हॉस्पिटल है उसमें अकेले में 10 ट्रांसप्लांट्स हमने हार्ट के किए हैं।
बिल्कुल। प्रोफेसर Modi, आप लीडिंग ट्रांसप्लांट सर्जन भी हैं।
जो यूनिवर्सिटी है उसको लेकर मैं आगे समझूंगी आपसे, लेकिन थोड़ा सा मैं चाहूँगी सोटो को लेकर आप थोड़ा बताएं। चार साल का सफ़र है, लेकिन जैसे मैंने कहा सक्सेस रेट इतना ज़्यादा है, तमाम आंकड़े क्या कहते हैं, कितने ट्रांसप्लांट हुए हैं, कितने डोनर्स हैं जो आगे आए हैं, थोड़ा अगर आप इसके बारे में जानकारी दें सबसे पहले।
बिल्कुल, सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि सोटो की रचना हुई उससे पहले ऑर्गन डोनेशन हो रहा है गुजरात के अंदर, और वो भी 2005 में आपने बताया मैडम ने, शामीना मैडम ने, कि 2005 से हमने ये शुरू किया था और इंटरसिटी कैडेवर ट्रांसप्लांट प्रोग्राम शुरू किया। सरकारी अस्पताल के डॉक्टर बाहर जाके दूसरे अस्पताल में जाके ऑर्गन प्रोक्योर करके सरकारी अस्पताल में ट्रांसप्लांट करते थे।
हम्म,
सो कॉन्सेप्ट ये था कि क्योंकि बहुत सारी गलतफहमियाँ थी शुरुआत में कि ऑर्गन कहाँ जाएंगे, कैसे जाएंगे, लेकिन अगर गवर्नमेंट सेटअप में हो रहा है तो वो कॉन्सेप्ट धीरे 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 लोगों में विश्वास खड़ा किया।
बिल्कुल।
उसके बाद 2013 में जब नोटो आया तो नोटो ने कुछ अपनी गाइडलाइन बनाई, उसके हिसाब से का, उसके अंडर में काफ़ी सोटो बने। सो हमने, हमारा सोटो काफ़ी लेट बना, 2019 में बना, लेकिन उसके पहले हमने काफ़ी स्टडी किया कि दूसरे सोटो के अंदर क्या-क्या तकलीफ़ आ रही है और क्यों प्रोग्राम ऊपर नहीं उठ रहा है। और दूसरा एक ऐसा खास किया कि मेडिकल पॉइंट्स नहीं दे रहे थे कहीं पे भी, जो मेडिकल सिस्टम के हिसाब से ऑर्गन का एलोकेशन होना चाहिए वो उस एक, एक ऑर्गन एलोकेशन सिस्टम में कमी थी। तो हमने ये सबको दूर किया और 2019 से ट्रांसप्लांट ये जी डॉट गाइडलाइन बनाई और उसके हिसाब से एक सॉफ्टवेयर तैयार किया। सॉफ्टवेयर तैयार करने के बाद ही हमने ऑर्गन एलोकेशन शुरू किया। तब और नो डिफरेंशिएशन, कोई पुअर है कोई रिच है ऐसा नहीं, जिसकी मेडिकल कंडीशन ज़्यादा ख़राब है उसको ऑर्गन दिए जाएंगे, चाहे वो प्राइवेट में हो चाहे वो सरकारी अस्पताल में हो।
हम्म,
तो उसके हिसाब से undifferentiated care has been given.
ठीक है। हम्म,
एक ऐसा पॉइंट भी किया कि वीमेन जो होती है वो कम से कम वो सबसे ज़्यादा देती है। जैसे लाइव डोनर आप देखें तो हमारे देश में पैंसठ से सत्तर प्रतिशत महिलाएं गुर्दा अपना देती है, अपने हस्बैंड को, अपने भाई को, बट किसी मेल को। लेकिन जब उनकी नौबत आती है ऑर्गन लेने के लिए तो कोई देता नहीं है। हमारा सोशल स्ट्रक्चर इस तरह से बना हुआ है। सो, हमारे सिस्टम में हमने दो पॉइंट महिलाओं को और बच्चों को ज़्यादा दिए और उसके हिसाब से फीमेल चिल्ड्रन को चार पॉइंट मिल गए और मेल चाइल्ड को दो पॉइंट और महिला को दो पॉइंट। तो इस तरह से पॉइंट सिस्टम के अंदर उनको आगे किया। तो अभी पीडियाट्रिक और फीमेल के ट्रांसप्लांट बढ़ने लगे। जो डिप्राइव सोसाइटी के थे तो उसके लिए भी सोटो गुजरात ने अलग तरीके से सोचा, गवर्नमेंट ऑफ गुजरात ने अलग तरीके से सोचा और उस तरह से उनको भी बेनिफिशियरी बनाया। साथ साथ में ये भी किया कि किस तरह से हम डॉक्टर लोगों को पैदा करेंगे, नर्स को, फिजियोथेरापिस्ट को, ये सब इंटीग्रेट पार्ट है ट्रांसप्लांट का, तो उसको कैसे बढ़ाएंगे। तो गुजरात university of transplantation sciences के माध्यम से उनके प्रोफेसर ऑर्गन प्रोक्योर करने जाते हैं, बाहर भी जाते हैं, ऐसा नहीं सिर्फ सिविल अस्पताल में से करते हैं, लेकिन दूसरे अस्पताल में भी, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में भी जाते हैं।
अच्छा।
तो सोटो का सिस्टम बिल्कुल अलग बनाया, जैसे कि अगर प्राइवेट हॉस्पिटल में मान लो कोई ब्रेन डेड डोनर है तो एक, तीन और पाँच नंबर के जो डोनर होंगे उनके सभी ऑर्गन प्राइवेट अस्पताल में एलोकेट किया जाएंगे, लेकिन दो और चार नंबर के जो ब्रेन डेड डोनर होंगे वो गवर्नमेंट अस्पताल में आएंगे।
अच्छा,
अगर ब्रेन डेड डोनर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में है तो एक, तीन और पाँच नंबर के जो मरीज़ होगा उनके सभी ऑर्गन गवर्नमेंट अस्पताल में आएंगे और दो और चार नंबर के प्राइवेट में जाएंगे। कहने का मतलब कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन रखा और उसके हिसाब से दोनों पब्लिक प्राइवेट सेक्टर दोनों को ग्रोथ होने का चांस मिला।
पूरी ट्रांसपेरेंसी।
तो इसके हिसाब से आप एक ऐसा नहीं है कि एक ही जगह सभी ऑर्गन जा रहे हैं और एक ही सेंटर का डेवलपमेंट हो रहा है, सभी सेंटर डेवलप होने लगे। उसके हिसाब से अभी लिवर ट्रांसप्लांट और kidney transplant, pancreas transplant, heart, lung, all these organs are now transplantation are growing and we believe Gujarat will be the transplant hub in a short period of time.
बिल्कुल। ट्रांसप्लांटेशन को लेकर हम जानते हैं कि एक लंबा सफ़र तय करना है देश में, और इस तरह के जो आंकड़े जो आप बता रहे हैं वो ट्रांसपेरेंसी के लिहाज से भी एक बहुत अच्छी तस्वीर हमारे सामने पेश कर रहे हैं। एनबीएस राजपूत जी, अभी चार साल का सफ़र हमने सोटो को लेके बताया, उसमें ये सम्मान मिलना, जाहिर तौर पर जब भी कोई सम्मान या अवार्ड मिलता है वो भी इतने बड़े स्तर पर, वो अपने आप में एक अलग मोटिवेशन का काम करता है। अगर मैं अलग अलग विभागों के लिहाज से बात करूं तो क्या अब और भी विभाग हैं जो इस तरह के सम्मान के बारे में सोच रहे हैं? आगे कैसे सफ़र हम देखें अवार्ड्स को लेकर?
चूँकि जो प्रधानमंत्री पुरस्कार है ये एक ऐसा पुरस्कार है जिसमें केंद्रीकृत व्यवस्था के तहत पूरे सभी राज्यों से, सभी ज़िलों से और केंद्र सरकार के विभिन्न मंत्रालयों से उनसे एंट्रीज मंगाई जाती हैं, उनसे आवेदन मंगाए जाते हैं ऑनलाइन। उसके बाद जो जो प्रक्रिया है इनको इनको इनका आकलन करने की, ये जो तीन इस तरह की जो समितियां हैं, उसके अलावा पब्लिक से फीडबैक लेने का सिस्टम है, स्पॉट स्टडी के लिए दो केंद्रीय अधिकारियों को भेजने का सिस्टम है, उसके द्वारा जो बेस्ट इनिशिएटिव हैं, जो सबसे अच्छे कार्य हैं देश में, वो निकल के आते हैं, उनको माननीय प्रधानमंत्री जी सम्मानित करते हैं। चूँकि ये प्रक्रिया सभी विभागों के लिए, प्रदेशों के लिए और ज़िलों के लिए है, कई विभाग, केंद्र सरकार के कई विभाग भी इस प्रकार कर रहे हैं कि उनके विभाग द्वारा उनकी योजनाएं जो चल रही हैं उनमें भी उनके ज़िलों को, प्रदेशों को सम्मानित किया जाए।
बिल्कुल।
जैसे कि मैंने मैं उदाहरण दूं आपको, अभी केंद्र सरकार का विभाग DPIIT ने वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत जो जिले अच्छा कार्य कर रहे हैं, जो प्रदेश अच्छा कार्य कर रहे हैं, उनको सम्मानित करने के लिए जिलों से और राज्यों से आवेदन बुलाए जाएंगे, एप्लीकेशन बुलाई जाएंगी और उनको आकलन, उनका आकलन करके जो बेस्ट जो अवार्ड हो, जो बेस्ट इनिशिएटिव होंगे उनको, उनको अवार्ड दिया जाएगा। तो कई विभाग इसको रेप्लिकेट कर रहे हैं, उसको फॉलो कर रहे हैं।
शामीना जी, जैसे मैंने अभी भी कहा कि लंबा सफ़र ऑर्गन डोनेशन को लेकर भी, ट्रांसप्लांटेशन को लेकर भी अगर देश में बात करें तो लंबा सफ़र तय करना है। आज भी हर दिन सत्रह लोगों की मौत होती है ऑर्गन की कमी के कारण, एक तरह से हम देखें। जागरूकता की काफ़ी कमी इसके पीछे सबसे पहले, लेकिन अब धीरे धीरे लोग जागरूक हो रहे हैं क्योंकि उनका भरोसा भी बढ़ रहा है। राज्य सरकार और ख़ासकर सोटो के सामने किस तरह के चैलेंजेस रहे हैं इसे लेकर?
जागरूकता की कमी हमारे देश में है, ये बात सही है। जो विकसित देश है वहाँ ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन की ज़्यादा जागरूकता है और हमारे यहाँ सामाजिक और धार्मिक कारण होते हैं जिसकी वजह से लोगों की बहुत इच्छा नहीं होती है कि वो ज़िंदगी में ऑर्गन डोनेशन को प्लेज करें। तो क्योंकि उन्होंने अपने जीवन में ऑर्गन डोनेशन का प्लेज नहीं लिया, तो जब उनकी डेथ होती है या उस तरह का जो ब्रेन डेथ होने का जो एक सिचुएशन आता है, उसमें उस वक्त उनके परिवार को प्रेरित करना कि ऑर्गन डोनेशन होना चाहिए बहुत मुश्किल होता है। तो अभी इसके लिए गुजरात में बहुत प्रयास किए जा रहे हैं। हम लोग एन जी ओज़ हैं जो ऑर्गन डोनेशन के लिए काम करते हैं, उसकी, उसका प्रचार प्रसार करते हैं। प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया सबके थ्रू हम लोग भी उसका प्रचार प्रसार करते हैं। और ख़ास करके जो डोनर्स हैं, जो अंग, अंगदाता के जो फैमिली के मेंबर्स हैं, उनका सम्मान किया जाता है। हम बहुत थोड़े-थोड़े समय में ऐसे कार्यक्रम रखते हैं जिसमें उनका सम्मान हम करते हैं। हमारे मुख्यमंत्री साहब खुद ऐसे सम्मान के कार्यक्रम में हमारे मंत्री श्री सब आते हैं और उससे जो एक बढ़ावा मिलता है, अभी जागरूकता बढ़ रही है। और जब से हमको ये प्रधानमंत्री का पुरस्कार प्राप्त हुआ तो अप्रैल से लेके अभी तक जो अंगदान का जो नंबर है वो बहुत ही बढ़ गया है और उससे जागरूकता आई, लोगों के नज़र में आया कि अंगदान बहुत ही एक अच्छा काम है और उसमें जीवन के, जीवन जो है वो मृत्यु के बाद भी जीवन है। तो ये बात अब लोगों को समझ में आ रही है।
बिल्कुल। प्रोफेसर Modi, मैं थोड़ा स्किल्ड मैन पावर को लेकर और बारीकी से आपसे समझना चाहूँगी। जब हम गुजरात यूनिवर्सिटी ऑफ ट्रांसप्लांटेशन साइंसेस की बात करते हैं तो ये दुनिया का पहला और इकलौता इस तरह का विश्वविद्यालय है जो ट्रांसप्लांटेशन और संबंधित साइंसेस के लिए है। स्किल्ड मैन पावर को लेकर किस तरह से काम हो रहा है? और जैसे आपने अभी हमें पहले आंकड़ों के ज़रिए और तमाम चीज़ों को बताया कि पूरे देश में कहीं ना कहीं प्राइवेट सेक्टर में भी फ़ायदा हो रहा है, पब्लिक सेक्टर में भी बात की, तो पूरे देश को इसका फ़ायदा कैसे मिलेगा?
बहुत अहम सवाल है, क्योंकि इस तरह के जो यूनिवर्सिटी है वो पहली यूनिवर्सिटी है, हमारी शुरुआत है। इसमें कोर्स तीन कॉलेजेस जुड़े हुए हैं। एक मेडिकल पार्ट है जो हाईली स्पेशलाइज है, जिसमें यूरोलॉजी, नेफ्रोलॉजी का पार्ट होता है और एब्डोमिनल ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन के कोर्सेज चालू किए।
2015 में सबसे पहले हमने फेलोशिप चालू किया, क्योंकि वो अभी एमसीआई के अंदर ऐसा कोई कोर्स नहीं है एनएमसी के ज़रिए। तो इस वक्त हमने यूनिवर्सिटी ने खुद ने वो पहला कोर्स चालू किया तीन साल का। उसके ज़रिए हमने ट्रांसप्लांट सर्जन्स को बनाना शुरू किया, जिनको ऑर्गन प्रोक्योर कैसे करते हैं, प्रोक्योर करने के बाद उसको प्रिजर्व और ट्रांसपोर्ट कैसे करते हैं, और उसके बाद उसका ट्रांसप्लांट करना, ट्रांसप्लांट के बाद मरीज़ की केयर लेना। तो ये बहुत लंबा प्रोसीजर है। एक ट्रांसप्लांट करने के बाद मरीज़ कम से कम दो हफ्ते तक अस्पताल में रहता है, खास करके लीवर ट्रांसप्लांट करने के बाद। तो तब तक की केयर कैसे लेना, उसके बाद ये किसी और का ऑर्गन है, वो हमारा खुद का नहीं है, और हमारी इम्यूनिटी ऐसी होती है वो पहचान जाती है हमारा ऑर्गन नहीं है। तो उस इम्यूनो इम्यूनिटी को कैसे कंट्रोल करना, उसके लिए दवाई कैसे चलाना, वो बहुत टॉक्सिक दवाइयाँ होती है। तो ये सभी का ज्ञान देते हैं। इसमें तीन साल जितना टाइम लग जाता है। तो सबसे पहला काम हमने सर्जन को ट्रेन करना शुरू किया, सेम थिंग फिजिशियन को ट्रेन करना शुरू किया। फिजियोथेरापी बहुत बड़ा रोल करती है। फिजियोथेरापी के कॉलेज है जहाँ एमएससी के कोर्सेज चलते हैं। हमने ट्रांसप्लांट फिजियोथेरापी का पहला कोर्स देश में शुरू किया। सो, इसी तरह नर्सिंग की भी इतनी ज़रूरियात होती है जो ट्रांसप्लांट के मरीज़ों को समझ पाए ऑपरेशन से पहले और ऑपरेशन के बाद। तो नर्सिंग कॉलेज के अंदर एमएससी कोर्सेज शुरू किया हमने ट्रांसप्लांट के रिलेटेड। तो इस तरह से अलग अलग कोर्स शुरू करके हमने एडल्ट और पीडियाट्रिक ट्रांसप्लांट के वेरियस कोर्स के माध्यम से काफ़ी मरीज़ों को ट्रीटमेंट दिया और एक फ़ौज तैयार करने का बेड़ा लिया है। बहुत डिफ़िकल्ट है ये संभाल ये करना, बहुत चैलेंजिंग काम है, लेकिन हमको राज्य सरकार का पूरा सब, वो सहाय मिल रही है उसके हिसाब से, और लोगों में अभी ट्रांसप्लांट करने का एंथुजियाज्म आ रहा है कि एक ट्रांसप्लांट सर्जन बने या ट्रांसप्लांट फिजिशियन बने, तो उसके हिसाब से बहुत लोग जुड़ रहे हैं इस अस्पताल में। अभी हमारा कोर्स लिमिटेड है, लेकिन हम उसको तेज़ी से एक्सपांड करेंगे। इस साल हम पीडियाट्रिक किडनी ट्रांसप्लांट के भी कोर्सेज चालू करने जा रहे हैं और उसके ज़रिए बच्चों का किडनी ट्रांसप्लांट में काफ़ी बड़ा एक चेंज आ जाएगा और देश के अंदर हम बहुत सारे डॉक्टर्स, नर्सिस और फिजियोथेरापिस्ट पैदा करके देश की सेवा कर पाएंगे।
ठीक है, बिल्कुल। और ज़मीन पर लोगों का अनुभव क्या है, इसे हम थोड़ा सा समझेंगे अपनी चर्चा में। निखिल चौधरी हमारे साथ हैं, जो कि जिन्होंने लिवर ट्रांसप्लांट कराया है, एक तरह से वो लाभार्थी रहे हैं। निखिल जी, एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं चाहूँगी थोड़ा आप अपना अनुभव बताएं। लिवर ट्रांसप्लांट आपको कब पता लगा कि आपको इसकी ज़रूरत है, आपने सोटो का रुख किया, वहाँ आपका क्या एक्सपीरियंस रहा, कितनी आसानी से चीज़ें हुई, किस तरह की मदद मिली आपको, क्या कुछ रहा, अपना अनुभव बताइए।
श्योर मैम, अ, मेरा लीवर ट्रांसप्लांट का जो प्रोसीजर था बहुत ही अच्छा रहा और स्पेशली ये जो आई के डी आर सी में जब मैं आया और ई एस एल डी हुआ था मुझे, जो एंड स्टेज लीवर डिजीज इसे बोलते हैं, और वो तब से मेरी कंडीशन बहुत क्रिटिकल हो गई थी और फिर डॉक्टर्स ने, इन लोगों ने सबने मेरा बहुत अच्छी तरह केयर किया और फिर एट लास्ट मुझे सर्जरी मेरी हो गई थी दिसंबर में और ओवरऑल एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा। मुझे PM जय का भी बहुत अच्छा लाभ मिला, उससे मेरा पारिवारिक जो एक्सपेंस था, जो खर्चा था वो ऑपरेशन के टाइम बहुत कम हुआ था। और ओवरऑल एक्सपीरियंस मैं एट लास्ट ये कहूँगा बहुत अच्छा रहा इस हॉस्पिटल की तरफ से।
निखिल जी, बहुत बहुत शुक्रिया। हम आपका आगे जीवन पूरा स्वास्थ्य आपको लाभ मिलता रहे और आपके ज़रिए जो मैसेज गया है लोगों में उसका भी एक अच्छा असर हो। बहुत बहुत शुक्रिया निखिल जी आपका हमसे बात करने के लिए। शामीना जी, जैसे अभी आपने हमें तमाम चीज़ें बताई हैं और सम्मान को लेकर भी मैं थोड़ा सा आपसे समझना चाहूँगी कितना फ़र्क आया है। जैसे आपने भी कहा कि अप्रैल से बहुत ज़्यादा हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा लोग हैं जो आगे आ रहे हैं। सम्मान मिलने के बाद कितना मोटिवेशन और मिलता है, लोगों में अवेयरनेस कितनी बढ़ती है, इसका कितना प्रभाव पड़ता है?
जब से हमको सम्मान मिला है, सबसे पहले तो जो हमारी ऑर्गन ट्रांसप्लांट की टीम्स हैं हमारे हॉस्पिटल्स में, उनमें एक उत्साह का वर्धन हुआ है। वो सभी उनको पता चला कि उनका जो एफर्ट्स हैं वो एक नेशनल लेवल पे recognize हुए हैं और ट्रांस जो ऑर्गन डोनेशन की बात है वो अब लोग करने लगे हैं। हमें अवार्ड मिला उससे पहले प्रधानमंत्री श्री ने आ, मन की बात में भी इसकी चर्चा की थी। उस मन की बात की चर्चा से और फिर ये अवार्ड से जो गुजरात में और पूरे हमारे देश में ऑर्गन ट्रांसप्लांट को एक सकारात्मक जो एक पुश मिलना चाहिए वो मिला है। और उसके अलावा जो ऑर्गन डोनर्स हैं उनको जो प्लेज करने वाले हैं वो भी उनके नंबर्स भी बढ़ रहे हैं। और डोनेशन जो है, जहाँ तक सवाल है हमारे डोनेशन का प्रमाण भी बढ़ रहा है और एक एक ऑर्गन डोनेशन जब होता है, जब हम रिट्रीव करते हैं ऑर्गन्स को, तो उसके लिए जो सुविधाएं होना चाहिए, ग्रीन कॉरिडोर, एयर लिफ्टिंग की सुविधा, उस सब के लिए भी अभी राज्य सरकार और प्रेरित हो रही है कि हम उसको और एनवायरनमेंट को स्ट्रॉन्ग करें, जिससे कि एक एक ऑर्गन डोनेशन जब ब्रेन डेड डोनर का, कैडेवर डोनर का होता है तो उससे सात लोगों की जान बच सकती है। तो वो उस तरह का एनवायरनमेंट और बिल्ट हो। और हमें जो हमें हमारे सरकारी हॉस्पिटल्स में सरकार ने गुणवत्ता युक्त जो चिकित्सा है उसके पूरे सुविधाएं प्रदान की हैं। अब उन सुविधाओं को हम और भी बढ़ाएं और भी अत्याधुनिक जो विश्व स्तरीय जो इक्विपमेंट्स हैं वो हम ला सकें, अब हम उसकी तरफ जा रहे हैं।
ठीक है राजपूत जी, जैसे अभी शामीना जी ने भी बताया कि अवेयरनेस लोगों में बढ़ी है और जन भागीदारी किसी भी क्षेत्र की अगर हम बात करें, जन भागीदारी उसकी सफलता को कहीं ना कहीं और ऊंचा ले जाती है। तो जन भागीदारी को लेकर आप लोग कैसे उसको नापते हैं, मैं कहूँ कैसे इसका एसेस किया जाता है इसे लेकर?
सबसे पहले जैसे कि जन भागीदारी की बात स्वामी जन मीना जी ने की, माननीय प्रधानमंत्री जी का ये प्रयास रहता कि सभी योजनाओं में जन भागीदारी हो, लोगों का जुड़ाव हो, लोगों के आकांक्षाएं जो हैं, लोगों के जो अनुभव हैं उनको लिया जाए, उनको शामिल किया जाए। सबसे पहले जब तक कि लोगों की भागीदारी नहीं होगी कोई भी प्रयास सफल नहीं होगा, बहुत लंबे समय तक चल नहीं पाएगा। जब लोग उसकी ऑनरशिप लेंगे, उसको अपनाएंगे, जैसे इन्होंने गुजरात में इतना अच्छा प्रयास हुआ, इसको माननीय प्रधानमंत्री जी ने इसको पुरस्कृत किया है।
चूँकि जन भागीदारी है, लोगों ने ऑर्गन अपने डोनेट किए, उन ऑर्गन्स को ये लोग ट्रांसप्लांट कर पाए, तो ये जन भागीदारी है। तो ये प्रयास ये रहता है कि जितना भी जन भागीदारी हम इंश्योर कर पाएँ, उस योजना के सफल होने की संभावना भी उतनी अधिक बढ़ जाती है।
बिल्कुल। प्रोफेसर Modi, आ, क्या समझें, वे फॉरवर्ड क्या है? तमाम चैलेंजेस भी अब आप लोग समझते हैं क्या है, वे फॉरवर्ड क्या है? जैसे मैंने कहा कि हमें इस क्षेत्र में भी बहुत आगे जाना है, क्या आगे की दिशा क्या दिख रही है?
सबसे पहले ह्यूमन रिसोर्सेज चाहिए, फाइनेंस चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, सब कुछ चाहिए। वी हैव समथिंग, लेकिन हर एक का प्लान करके इसको प्रायोरिटी देनी चाहिए हेल्थ सेक्टर के अंदर अभी ट्रांसप्लांट के लिए, क्योंकि आज तक ऐसा ये हेल्थ सेक्टर के अंदर आज तक इतना फोकस नहीं था ट्रांसप्लांट जितना अभी से है। और ख़ास करके जब स्पेशल अवार्ड्स मिल रहे हैं तो लोगों में जागृति आई है। पहले ऐसा था कि किडनी के लिए तो कुछ सालों तक चला सकते थे, डायलिसिस भी था, लेकिन लीवर, हार्ट और लंग्स जैसे ऑर्गन्स फेल होते थे तो इंसान ज़िंदा नहीं रह सकते थे। अभी एक बड़ी उम्मीद जगी हुई है ज़िंदा रहने की उस मरीज़ों के लिए भी कि जिनके लिए एंड ऑर्गन फेलियर है और वो अपने परिवार में से लीवर और किडनी ऐसे ऑर्गन है जो परिवार में से भी कोई दे सकता है, लेकिन हार्ट लंग्स ऐसे हैं जिसमें कौन दे सकता है, कोई नहीं दे सकता। सो वो जन भागीदारी में ही उसमें हो सकता है, पब्लिक की अवेयरनेस बढ़ेगी, इतना ट्रांसप्लांट ज़्यादा होगा। सरकारी अस्पताल में ट्रांसप्लांट का खर्च बहुत कम आता है, वन थर्ड आ जाता है, तो उसके हिसाब से, और अगर वो PMJY में भी इंक्लूड कर लिया जाता है या राज्य सरकार की योजनाओं के अंदर इंक्लूड कर लिया जाता है तो मरीज़ों को काफ़ी फ़ायदा होगा फ्यूचर के अंदर भी। तो इस तरह से सभी क्षेत्र के अंदर एजुकेशन, सर्विस एंड रिसर्च तीनों क्षेत्र में आगे बढ़ेंगे तो probably we will be having a best transplant program in the world.
यानी अब जो इकोसिस्टम है वो स्मूथ हो रहा है और वो धीरे धीरे दुनिया में बेस्ट हो, इस दिशा में हम ज़रूर आगे बढ़ रहे हैं।
जी जरूर आगे बढ़े।
इसी के साथ समय यही पूरा हो गया है। प्रोफेसर Modi आपका, शामीना जी आपका और साथ ही एन बी एस राजपूत जी, आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए। निखिल जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ जुड़े और अपना अनुभव साझा किया। जाहिर है कि अंगदान और अंग प्रत्यारोपण को लेकर देश में स्थितियां और सुविधाओं में तेजी से सुधार हो रहा है और इसलिए इसे लेकर अब जागरूकता भी काफ़ी बढ़ रही है और इस दिशा में गुजरात state organ and tissue transplant organisation का काम काबिल तारीफ ज़रूर है। इसी के साथ इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। Prime Minister's Awards for Excellence in Public Administration पर ये सीरीज आगे भी जारी रहेगी। न्यू इंडिया बनाने में योगदान देने वाले पुरस्कार विजेताओं से आगे की सीरीज में भी अपनी चर्चा को जारी रखेंगे और जानेंगे कि कैसे उनके अनुभव और innovative इनिशिएटिव्स का लाभ बाकी राज्य और जिले भी ले सकते हैं। आप इस कार्यक्रम को हमारे यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं। नमस्कार।